हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम सब हैं जो है जैन धर्म के बारे में पढ़ने वाले हैं। इससे पहले की वीडियो में हमने जो था बौद्ध धर्म को अच्छे से पढ़ लिया था। तो आज की इस वीडियो में हम सब जो है जैन धर्म के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस सेशन को। सबसे पहले जैन धर्म, जो जैन धर्म के जो गुरु होते हुआ करते थे, जो जैन धर्म के गुरु होते थे, जो उनकी शिक्षाओं को दिया करते थे, उनको तीर्थंकर कहते थे। जैन धर्म में कुल ट्वेंटी फोर तीर्थंकर हुए थे, चौबीस तीर्थंकर जैन धर्म में हुए थे। इसके प्रथम तीर्थंकर जो है ऋषभ देव को माना जाता है, जो इस धर्म के संस्थापक भी हैं। तो ऋषभ देव ही जैन धर्म के संस्थापक माने जाते हैं। अतः इसमें जो उसके बाद दो से लेकर तेईस नंबर तक के तीर्थंकर के पद पर जो है संशय बना हुआ है। हमें ऐसी जानकारी प्राप्त हुई है, इतिहासकारों ने ऐसा बताया है कि जैन धर्म के जो तेईसवें तीर्थंकर थे उनका नाम था पार्श्वनाथ। ये पार्श्वनाथ एक क्षत्रिय कुल के ही थे तथा पार्श्वनाथ जो थे इन्होंने जैन धर्म में चार महाव्रत को दिया था। ठीक, जो चार महाव्रत थे वे हैं सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह। इन्होंने जो था जैन धर्म के चार सिद्धांत दिए थे। अभी इसी में आगे चल के एक सिद्धांत महावीर स्वामी भी जोड़ते हैं तो जैन धर्म के टोटल जो है पांच सिद्धांत हो जाएंगे, जो अभी तक पांच सिद्धांत मान्य हैं। जो जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर थे उनका नाम था महावीर स्वामी। जैन धर्म के चौबीस, ट्वेंटी फोर्थ एंड लास्ट, चौबीसवें और अंतिम तीर्थंकर का नाम था महावीर स्वामी। महावीर स्वामी को ही जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। संस्थापक अगर परीक्षा में पूछे तो वो ऋषभदेव होंगे और वास्तविक संस्थापक अगर पूछेगा तो महावीर स्वामी होंगे, क्योंकि महावीर स्वामी ने ही जैन धर्म का अत्यधिक प्रचार प्रसार किया था तथा जैन धर्म को जन सामान्य में भी फैलाया था। और महावीर स्वामी को कैवलीन, जिन, निर्ग्रंथ इन सारी नामों से भी जाना जाता है महावीर स्वामी को। हम देखते हैं जो महावीर स्वामी का जन्म, महावीर स्वामी का जन्म हुआ था 540 ईसा पूर्व कुंडल ग्राम वैशाली में। इनके बचपन का नाम वर्धमान था। इनके पिता सिद्धार्थ थे जो कि ज्ञात्रिक कुल के क्या थे, क्षत्रिय थे, तथा इनकी माता का नाम त्रिशला देवी था जो लिच्छवी कुल से थी।
इनका विवाह भी हुआ था। इनकी पत्नी का नाम यशोदा था तथा इनकी पुत्री जो थी अर्णोजा प्रियदर्शना थी और इनकी मृत्यु हुई थी चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में पावापुरी में। अब आप हम देखते हैं इनके बारे में। इन्होंने जो थी तीस वर्ष की आयु में अपने बड़े भाई नंदीवर्धन से आज्ञा लेकर गृह त्याग किया था। इन्होंने आज्ञा ली थी, ऐसा नहीं था कि ये बिना किसी को बताए, बिना किसी से पूछे अपना घर छोड़ दिए थे। तीस वर्ष की आयु में नंदीवर्धन इनके बड़े भाई थे, उनसे आज्ञा लेकर इन्होंने अपना घर छोड़ा। इन्होंने जो था बारह वर्ष तक जो था तपस्या किया था ऋजुपालिका नदी के तट पर एक स्थान पर जिसका नाम था जुम्बिक ग्राम, साल वृक्ष के नीचे। तो बारह वर्ष की लगातार तपस्या के बाद जुम्बिक ग्राम में ऋजुपाल नदी के तट पर साल वृक्ष के नीचे महावीर स्वामी को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। और ज्ञान प्राप्ति की घटना को क्या कहा गया? कैवल्य कहा गया। इसी के बाद से महावीर स्वामी को जो था केवलिन भी कहा जाने लगा था जब इन्होंने ज्ञान की प्राप्ति कर दी थी। इसके अलावा इन्होंने अपना प्रथम उपदेश जो था राजगृह में दिया, जो कि मगध साम्राज्य की राजधानी हुआ करती थी, वाराकर नदी के तट पर। और किस भाषा में दिया? तो प्राकृतिक भाषा में उन्होंने अपना पहला उपदेश दिया था। इनके प्रथम शिष्य का नाम जमाली था, जो इनका दामाद भी था। इनकी सस्या का नाम चांदना था। इनके प्रचार प्रसार का प्रमुख केंद्र मथुरा में था। इन्होंने जो था जैन धर्म के प्रचार के लिए तथा अपनी मृत्यु के बाद जैन धर्म को संभालने के लिए ग्यारह शिष्य नियुक्त किए थे, जिन्हें गणधर कहा जाता था। परंतु ग्यारह में से दस शिष्य जो थे, जब ये जीवित थे उसी समय दस शिष्यों की क्या हो गई थी, मृत्यु हो गई थी। तो इनकी मृत्यु के बाद जो ग्यारहवां शिष्य इनका था, ग्यारहवां गणधर जो सुधर्मन था, आर्य सुधर्मन, यही जैन धर्म का अध्यक्ष बना। इसी को जिम्मेदारी, जैन धर्म की सभी जिम्मेदारी जो थी इसी के सिर पर आई हुई थी। उसके बाद इन्होंने एक सिद्धांत ब्रह्मचर्य को भी जैन धर्म में जोड़ा। इससे पहले चार सिद्धांतों को पार्श्वनाथ ने जोड़ा था, एक सिद्धांत को जैन धर्म महावीर स्वामी ने जोड़ा। कुल मिलाकर पांच सिद्धांत जो थे जैन धर्म में इस तरीके से हो गए थे और आज भी पांच सिद्धांत ही माने जाते हैं। जैन धर्म के त्रिरत्न थे सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण। ये जैन धर्म के त्रिरत्न आते हैं। और जैन धर्म के सिद्धांत की बात किया जाए तो पांच सिद्धांतों में सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य, ये पांचों सिद्धांत जो हैं जैन धर्म के सिद्धांत। फिर से इसमें जो चार सिद्धांत थे वो पार्श्वनाथ ने दिए थे, मैं बता चुका हूँ आप सबको। जो स्वामी महावीर स्वामी ने जो था अंतिम वाला एक सिद्धांत इसमें जोड़ा था। इसके बाद जैन धर्म में दो संगीतियाँ हुई थी। दो संगीतियों में जो पहला संगीति था वो दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व या कहीं कहीं तीन सौ ईसा पूर्व भी मिलता है। यह पाटलिपुत्र में हुआ था। इसको करवाने के राजा का नाम चंद्रगुप्त मौर्य था तथा इसके अध्यक्ष स्थूलभद्र थे। इसमें जो था जैन धर्म दो समुदायों में विभक्त हो गया था। इस समुदायों का एक का नाम था श्वेतांबर, जो श्वेत वस्त्र पहनने वाले थे, और दिगंबर, जो नग्न रहने वाले थे। इसी जैन के समुदाय के बाद ही, संगीति के बाद ही चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने राजपाट को अपने पुत्र बिंदुसार को बिंदुसार को देकर बिंदुसार को देकर श्रवण बेलगोला पर्वत पर जाकर अपना प्राण त्यागा था। ठीक, ये सब हम मगध साम्राज्य में भी पढ़ेंगे। जिसके बाद जो दूसरी जैन संगीति हुई थी वो 513 ईस्वी में हुई थी। वल्लभी गुजरात में अनेक राजाओं ने करवाया था। इसके अध्यक्ष देवर्षि समाश्रमण हुए और इसमें कार्य हुआ था जो जैन शिक्षाओं को लिपिबद्ध किया गया, मतलब कुछ जैन टीचिंग्स को जो था किताब के रूप में बनाया गया था। तो जैन धर्म के बारे में इतनी ही जानकारी सीटेट परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। इसके अलावा अब हम अगले वीडियोज़ में जो है मगध साम्राज्य में प्रवेश करेंगे तथा इसको शासन करने वाले वंशों के बारे में जानेंगे। इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद।